अस्सलाम वालेकुम and welcome to my channel yummy food with Sana. आज मैं आपके साथ एक बहुत ही मज़ेदार recipe शेयर करने जा रही हूँ। हम बनाने जा रहे हैं lauki Ka Halwa, यानी कि doodhi Ka Halwa. तो चलिए देखते हैं इसकी recipe. बट recipe स्टार्ट करने से पहले अगर आपने मेरे चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए। तो चलिए स्टार्ट करते हैं इसकी recipe. तो हलवा बनाने के लिए यहाँ मैंने एक बड़ी सी कढ़ाई ले ली है। इसमें मैंने एक litre के करीब दूध गर्म करने के लिए रख दिया है। आपको भी इसी तरीके का बड़े बर्तन का इस्तेमाल करना है ताकि जब आप हलवे को भूनेंगे तो आपको उसे भूनने में आसानी हो। तो दूध यहाँ मैंने गर्म करने के लिए रख दिया है। दूध को हम अच्छे से गर्म कर लेंगे। तो ये देखिए दूध हमारा अच्छे तरीके से गर्म हो गया है, जैसे कि आप देख सकते हैं। इसकी क्वांटिटी भी अब थोड़ी रिड्यूस हो गई है। इसी तरीके से हमें इसे अच्छे से गर्म कर लेना है। अब हम इसमें ऐड करेंगे lauki. तो यहाँ मैंने तकरीबन डेढ़ किलो के करीब lauki ली थी, जिसे मैंने अच्छे से धो के साफ़ कर लिया। फिर उसे मैंने ऐसे कद्दूकश कर लिया, यानी कि मैंने इसे घिस लिया है। तो यहाँ मैं थोड़ी ज़्यादा क्वांटिटी में हलवा बना रही हूँ, तो इसलिए मैंने डेढ़ किलो lauki का इस्तेमाल किया है। उसी के अकॉर्डिंग मैंने इसमें एक litre दूध डाला है। तो ये देखिए lauki डालने के बाद हम इसे अच्छे तरीके से दूध के साथ मिला लेंगे। तो दूध आपको इसमें इतना डालना है कि ये जो lauki हमने इसमें डाली है वो अच्छे तरीके से इसमें डूब जाए। तो यहाँ मैं इसे अच्छे से मिला लूँगी ताकि दूध के साथ lauki अच्छे से मिल जाए। तो ये देखिए lauki को मैंने अच्छे तरीके से मिला लिया है। अब हम इसी पॉइंट पे इसमें ऐड कर देंगे चीनी। तो यहाँ मैं इसमें एक cup भर के चीनी का इस्तेमाल कर रही हूँ। आप अपने टेस्ट के अकॉर्डिंग इसमें कम या ज़्यादा ऐड कर सकते हैं। चीनी डालने के बाद मैं इसे अच्छे तरीके से मिला लूँगी ताकि चीनी जो हमने इसमें डाली है वो भी अच्छे तरीके से इसमें घुल जाए। गैस का फ्लेम अभी हाई पे है। हाई फ्लेम पे ही हम इसे ऐसे ही पकाएंगे तब तक जब तक कि चीनी इसमें अच्छे तरीके से घुल नहीं जाती। तो ये देखिए जैसे चीनी घुल जाती इसका कलर भी थोड़ा-थोड़ा सा चेंज होने लगेगा और जैसे जैसे पकेगा ये वैसे वैसे इसका कलर और भी ज़्यादा खूबसूरत होता रहेगा। तो जब चीनी इसमें पूरी तरीके से घुल जाएगी तब हम गैस के फ्लेम को मीडियम कर देंगे और मीडियम फ्लेम पे मैं इसे लगभग दस से पंद्रह मिनट या फिर तब तक जब तक कि ये जो इसमें लिक्विड है वो फिफ्टी परसेंट तक ड्राई नहीं हो जाता और जो lauki हमारी है वो भी अच्छे तरीके से गल नहीं जाती, हम इसे ऐसे ही पकने के लिए छोड़ देंगे। बीच-बीच में आप इसमें चम्मच चलाते रहिएगा। तो ये देखिए लगभग दस से पंद्रह मिनट के लिए मीडियम गैस पे मैंने इसे अच्छे तरीके से पका लिया है। जैसे कि आप देख सकते हैं जो इसमें लिक्विड था वो काफ़ी हद तक ड्राई हो गया है, फिफ्टी परसेंट लिक्विड इसमें से ड्राई हो गया है। तो अब मैं इसमें बाकी की चीज़ें ऐड करूँगी। तो यहाँ सबसे पहले मैं इसमें ऐड करूँगी इलायची पाउडर हाफ टी स्पून के करीब, और थोड़ा सा हम इसमें ऐड करेंगे Green food colour. ये ऑप्शनल है, अगर आप चाहे तो इसे डाल सकते हैं वरना इसे अवॉइड भी कर सकते हैं, लेकिन ये डालने से इसमें बहुत ही अच्छा खूबसूरत कलर आएगा, इसीलिए मैंने इसमें ऐड की हूँ। कलर डालने के बाद मैं इसे अच्छे तरीके से मिला लूँगी ताकि ये सारी चीज़ें जो अब हमने डाली है वो इसमें अच्छे तरीके से मिल जाए।
तो ये देखिए कलर डालने के बाद मैंने इसे अच्छे तरीके से मिला लिया है। जैसे कि आप देख सकते हैं कितना अच्छा खूबसूरत ग्रीन कलर इसमें आया है, इसीलिए मैंने कलर का इस्तेमाल किया है। अब मैं इसे मीडियम फ्लेम पे फिर से पकने के लिए छोड़ दूंगी तब तक जब तक कि इसमें जो आपको लिक्विड दिखाई दे रहा है वो पूरी तरीके से ड्राई नहीं हो जाता, तब तक हम इसे पकने देंगे। लगभग पाँच से दस मिनट इसमें लगेंगे और जब तक हमारा ये हलवा पक रहा है तब तक हम ड्राई फ्रूट्स को घी में रोस्ट कर लेते हैं। तो यहाँ मैंने एक फ्राई पैन लिया है, इसमें मैं दो टेबलस्पून भर के देसी घी ऐड करूँगी। घी जैसे ही हमारा पिघल जाएगा और हल्का हल्का सा गर्म हो जाएगा वैसे हम इसमें ऐड करेंगे ड्राई फ्रूट्स। तो यहाँ मैंने काजू और बादाम का इस्तेमाल किया है, आप अपने चॉइस के अकॉर्डिंग इसमें जो चाहिए वो ड्राई फ्रूट्स डाल सकते हैं। यहाँ पे मैंने लगभग पंद्रह से बीस काजू और पंद्रह से बीस बादाम का इस्तेमाल किया है। इसे हम स्लो फ्लेम पे अच्छे तरीके से भून लेंगे तब तक जब तक कि इसका कलर चेंज नहीं हो जाता और इसमें से अच्छी खुशबू नहीं आने लग जाती। तो ये देखिए ड्राई फ्रूट्स हमारे अच्छे तरीके से फ्राई हो गए। तो बस गैस के फ्लेम को मैं बंद कर दूंगी और जल्दी से हम इस ड्राई फ्रूट्स को जो हमारा हलवा है उसमें डाल देंगे घी के साथ ही। तो जो ड्राई फ्रूट्स को हमने घी में फ्राई किया था वो मैंने हलवे में डाल दिया है। तो जब हमारे हलवे में से मॉइस्चर कम्प्लीटली अब्जॉर्ब हो जाएगा तब हमें ड्राई फ्रूट्स इसमें ऐड करना है घी के साथ। साथ ही में मैंने इसमें और दो टेबलस्पून के करीब घी भी डाला था। तो अब हम हलवे को भून लेंगे। तो यहाँ गैस के फ्लेम को हमें हाई कर देना है। हाई फ्लेम पे मैं इसे लगभग पाँच मिनट के लिए अच्छे तरीके से भून लूँगी ताकि इसमें जो थोड़ा बहुत मॉइस्चर बचा है वो भी पूरी तरीके से अब्जॉर्ब हो जाए। तो ये देखिए हलवे को मैंने पाँच मिनट के लिए हाई फ्लेम पे अच्छे तरीके से भून लिया है। जैसे कि आप देख सकते हैं अब इसमें मॉइस्चर नहीं है। तो अब इस पॉइंट पे हम इसमें ऐड करेंगे khoya यानी कि Mawa. तो यहाँ मैंने हाफ कप के करीब Mawa लिया है। इसे हम अच्छे तरीके से क्रम करके इसके ऊपर डाल देंगे। तो मावे को हमें एकदम आखिर में ऐड करना है तब जब हमारा हलवा ऑलमोस्ट पूरी तरीके से बन चुका हो। Mawa डालने के बाद गैस के फ्लेम को हमें हाई करना है। हाई फ्लेम पे हम इसे अच्छे तरीके से मिला लेंगे ताकि Mawa हलवे के साथ अच्छे तरीके से मिल जाए और उसमें मेल्ट हो जाए। फिर हम इसे हाई फ्लेम पे लगभग पाँच से छः मिनट के लिए और भून लेंगे ताकि मावे का फ्लेवर हलवे में अच्छे तरीके से आ जाए। तो ये देखिए पाँच मिनट के लिए मैंने हलवे को हाई फ्लेम पे अच्छे तरीके से भून लिया है। जैसे कि आप देख सकते हैं Mawa इसमें पूरी तरीके से मेल्ट हो गया है और इसमें अच्छे तरीके से मिल गया है। तो बस हलवा हमारा रेडी हो गया है। अब इसमें मॉइस्चर भी नहीं है। तो बस गैस के फ्लेम को हम कर देंगे बंद और इसे करेंगे डिश आउट। तो ये देखिए हमारा मज़ेदार lauki Ka Halwa हो गया है रेडी। मैंने इसे थोड़े से ड्राई फ्रूट्स और मावे के साथ सजा दिया है। जैसे कि आपने देखा इसे बनाना बहुत ही ज़्यादा आसान था, बहुत ही सिंपल इसकी recipe थी। तो आप भी मेरी इस recipe को ज़रूर ट्राई कीजिएगा। और अगर आपको मेरे ये lauki के हलवे की recipe अच्छी लगी है तो प्लीज़ मेरे इस वीडियो को लाइक कीजिए, शेयर कीजिए, मेरे channel YummyFoodwithSaNa को ज़रूर सब्सक्राइब कीजिए। Thank you so much for watching. Allah Hafiz.